Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो सत्र 22-24 के लिए जो देख सकते हैं फ्रेंड इंटरमीडिएट में जो नामांकन ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन के लिए देख सकते हैं तृतीय चयन सूची बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी कर दिया है। और ऐसे में काफ़ी सारा स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो क्या करें। तो चलिए फ्रेंड पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो थर्ड मेरिट लिस्ट जारी किया था फ्रेंड वह सोलह नौ दो हज़ार बाईस को सोलह नौ दो हज़ार बाईस को ही जारी कर दिया था। और ऐसे में काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर देख सकते हैं इसका लास्ट डेट कब तक है, तो इसका लास्ट डेट है फ्रेंड बीस नौ दो हज़ार बाईस तक, बीस नौ दो हज़ार बाईस तक एडमिशन का लास्ट डेट है। और बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे क्या सर डेट को बढ़ाया जा सकता है, तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि अभी ऐसा कोई भी रिकॉर्डिंग निकल कर नहीं आई है कि डेट को बढ़ाया जा सकता है। हालांकि देख सकते हैं बहुत सारा स्टूडेंट का थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो क्या करें। तो थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है फ्रेंड, तो उनके लिए देख सकते हैं फ्रेंड बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने यहाँ पर फिर से एक देख सकते हैं नोटिस के जरिए बताया गया है कि spot admission में उनको मौका दिया जाएगा। तो चलिए किस तरह से spot admission होगा फ्रेंड और कब से spot admission शुरू होने वाला है पूरी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर करें फ्रेंड। देख सकते हैं यहाँ पे जैसा कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जो अपने संस्थान शिक्षण संस्थान के लिए जो देख सकते हैं ओ एफ एस एस के पोर्टल से जो देख सकते हैं ऑनलाइन किए थे फ्रेंड, उनका जो तृतीय चयन सूची में नाम नहीं आया है, तो उनके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यहाँ पर साफ साफ बता रहा है कि देख सकते हैं कि तृतीय चयन सूची के आधार पर नामांकन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद देख सकते हैं जो थर्ड मेरिट लिस्ट आया है उसका नामांकन लेने के बाद ही स्पोर्ट नामांकन देख सकते हैं स्पोर्ट नामांकन यानी spot admission के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यह साफ साफ बता रहा है कि देख सकते हैं कि तृतीय चयन सूची के नामांकन के बाद यानी तृतीय मेरिट लिस्ट जारी हुआ है फ्रेंड, उसको पूरा करने के बाद ही यहाँ पे spot admission का अवसर दिया जाएगा, यानी spot admission हो सकता है फ्रेंड जिनके संबंध में सूचना में दी जाएगी। देख सकते हैं अभी हालांकि इसकी सूचना नहीं दी गई है, सिर्फ बताया गया है फ्रेंड कि spot admission होने वाला है। तो चलिए देख सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट का एडमिशन छूट गया है फ्रेंड और काफ़ी सारा स्टूडेंट का मेरिट लिस्ट में नाम ही नहीं आया। तो चलिए उनके लिए बहुत ही बड़ी मौका यहाँ पे निकल कर आया है और इस मौका का सबको अवसर मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से यह साफ साफ बताया गया है कि तृतीय मेरिट लिस्ट के जो आधार पर नामांकन हो रहा है, नामांकन यानी पूरा हो जाएगा फ्रेंड। तृतीय मेरिट लिस्ट के नाम आधार पर जो नामांकन पूरा हो जाएगा उसके बाद spot admission शुरू होने वाला है। तो चलिए, काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर spot admission कैसे होगा, ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि spot admission ऑनलाइन ही होगा, क्योंकि यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति देख सकते हैं तृतीय चयन सूची के आधार पर जो जो देख सकते हैं तृतीय मेरिट लिस्ट का काम पूरा हो जाएगा। उसके बाद फिर से देख सकते हैं ऑनलाइन के लिए पोर्टल खोला जाएगा जो spot admission के लिए खोला जाएगा। तो चलिए spot admission की पूरी जानकारी दे देंगे फ्रेंड। जब तक तृतीय चयन सूची कंप्लीट होता है तब तक spot admission क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है पूरी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। तो चलिए, हालांकि अभी देख सकते हैं तृतीय जो merit list third merit list जारी हुआ था उसी के आधार पर अभी एडमिशन चलेगा। तो चलिए, क्या एडमिशन का डेट को बढ़ाया जा सकता है, अभी हालांकि इसकी जानकारी नहीं दी गई है। और देख सकते हैं जिन स्टूडेंट का तृतीय मेरिट लिस्ट में नाम आया है फ्रेंड, वह फटाफट एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि देख सकते हैं हो सकता है कि डेट को नहीं बढ़ाया जा सकता है या हो सकता है डेट को बढ़ाया जा सकता है। अभी इसके आधार पर कोई भी रिकॉर्डिंग ऐसी निकल कर नहीं आई है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर हमारा फर्स्ट कॉलेज नहीं मिला है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि फर्स्ट कॉलेज नहीं मिला है तो आपको उसी कॉलेज में एडमिशन लेना होगा, अन्यथा आपको फिर से इंतज़ार करना होगा spot admission का। तो चलिए, काफ़ी सारा स्टूडेंट का जिनका नंबर अच्छा नहीं आया है फ्रेंड और थर्ड डिवीज़न आए हैं, उनका देख सकते हैं प्राइवेट कॉलेज मिल गया है। तो देख सकते हैं अगर एडमिशन लेना चाहते हैं फ्रेंड तो ले सकते हैं, अन्यथा आप छोड़ भी सकते हैं। तो चलिए, आपको तृतीय चयन सूची जो कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही spot राउंड शुरू होने वाला है। तो चलिए, उम्मीद करते हैं फ्रेंड कि आप लोग समझ गए होंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, तृतीय चयन सूची का जो डेट है 16 से 19 सितंबर तक रखा गया है और देख सकते हैं काफ़ी कम डेट है फ्रेंड। और ऐसे में देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर क्या डेट को बढ़ाया जा सकता है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि अभी ऐसी कोई भी रिकॉर्डिंग निकल कर नहीं आई है कि डेट को बढ़ाया जा सकता है। तो चलिए, उम्मीद करते हैं फ्रेंड कि डेट को बढ़ाया जा सकता है। तो चलिए, अभी इसकी कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। तो चलिए, spot admission शुरू होगा फ्रेंड, तो मैं आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे और ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।